अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Wajeeha's Insight. कैसे हो सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज जो ये हेवन डेजर्ट की recipe है ये सिर्फ़ और सिर्फ बनता है 10 मिनट्स में। और बिलीव मी गाइस, आप इस डेजर्ट को इतना प्रेजेंटेबल और इतना डिलीशियस है कि आप अपनी किसी भी दावत में इस्तेमाल कर सकते हो। ख़ास तौर पे सर्दियों में जो क्रेविंग होती है मीठे की, ये आपकी उस क्रेविंग के लिए बिल्कुल फुलफिल कर देगा उस क्रेविंग को। तो आओ चलते हैं recipe की तरफ। यहाँ पे मैंने 2.5 कप, वैसे 3 कप दूध लिया है, उसमें से आधा कप मैंने निकाल लिया था, वो मैं आगे बताऊंगी मैंने किस चीज़ के लिए निकाला था। 2.5 कप दूध है यहाँ पे और इसके अंदर मैं 3/4 condensed milk, जो नॉर्मल मीडियम वाला condensed milk का टिन आता है ना, वो 3/4 कप मैं condensed milk ऐड कर रही हूँ। आप इसकी स्वीटन चेक कर लेना, अगर आपको कम लगे तो आप थोड़ा सा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। और condensed milk के बाद इसके अंदर एक 200 ml वाला क्रीम का पैकेट भी जाएगा, जो मिल्क पैक की एक नॉर्मल पैकेट होता है वो क्रीम इसके अंदर ऐड होगी। पहले condensed milk हम डिज़ोल्व कर लेंगे अच्छी तरीके से और फ्लेम को ऑन रखना है जब तक इसके अंदर बॉयल ना आ जाए। लेकिन बस आपने वहीं खड़े रहना है क्योंकि दूध एक नज़र बचती है और जो है ना दूध बिल्कुल उबल जाता है, तो आपको वहीं खड़े रह के सारे काम करने हैं। यहाँ पे एक पैकेट मैंने मिल्क पैक की क्रीम ली है, आप किसी भी अच्छे ब्रांड की क्रीम ले लेना, और उसको भी ऐड कर दिया है। और क्रीम ऐड करने के बाद भी आप इसको मुसलसल बीटर से चलाते रहेंगे। क्रीम ऐड करने के बाद इसमें साथ साथ ही उबाल आने लगा है, तो जैसे ही बॉयल आ जाएगा, मैंने जो हाफ कप दूध बचाया था उसके अंदर 3 चमचे कॉर्नफ्लावर लेकर और उसको अच्छे से घोल लेना है आपने, और एक भी उसके अंदर लम्स बाकी ना रहे, इतनी अच्छी तरह घोल लीजिएगा रूम टेम्परेचर के दूध में। और उसके बाद इसको भी हम इस बैटर में ऐड कर देंगे। इसके बाद भी मुसलसल आपने विस्क से इसको चलाते रहना है क्योंकि अगर हम इसको चलाएंगे नहीं तो ये नीचे लगना स्टार्ट हो जाएगा। हार्डली इस मिक्सचर को बनने में 5 मिनट्स लगते हैं। और आपने इसको उबाल नहीं आने देना है और बिल्कुल धीमी आंच पे इतना पकाना है कि इसकी कंसिस्टेंसी मैं आगे जाके आपको दिखाती हूँ कि कितनी हो। यहाँ पे दूध भी थोड़ा सा कम हो चुका है और अब मैंने इसके अंदर 1 tbsp vanilla essence add कर लिया है। और बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए कि हमें इतना गाढ़ा ये दूध रखना है। और इसमें से इतने मज़े की खुशबू उठ रही थी इस टाइम पे कि आप लोग जब ट्राई करेंगे तो तब आपको पता चलेगा कि ये मीठा कितने मज़े का बनता है, स्पेशली फॉर चॉकलेट लवर्स।
देखें इसको इतना गाढ़ा करेंगे, जब ये इतना गाढ़ा हो जाएगा 5 से 8 मिनट पकाने के बाद तो इसको हम फ्लेम से ऑफ कर लेंगे। अब हमने पैन लिया है, उसके अंदर 2 टेबल स्पून बटर ऐड कर रही हूँ और 200 ग्राम मैंने यहाँ पे cooking chocolate ली है। अच्छा, मैंने ली है मिल्क चॉकलेट स्वीटेंड वाली। अगर आप स्वीटेंड मिल्क चॉकलेट ना लो, आपकी अनस्वीटेड हो, तो आप इसके अंदर फिर चीनी ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। मैंने मिल्क चॉकलेट ऐड की है और उसके अंदर 4 से 5 टेबल स्पून मैं मिल्क ऐड करूँगी। और कोई मैंने डबल बॉयलर वगैरह यूज़ नहीं किया है, बस यहाँ पे चॉकलेट मेल्ट होगी। इसको चॉकलेट को मेल्ट होने में ओनली 5 मिनट्स लगेंगे। मैंने बेक हाउस की cooking chocolate use की है, बिलीव मी इतनी कोई मज़ेदार, इतनी कोई रिजनेबल है। पाकिस्तान वालों को तो बहुत आसानी से मिल जाती है, ऑल पाकिस्तान इनकी डिलीवरी होती है और बहुत ही अच्छा टेस्ट है इनकी और क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है बेक हाउस की cooking chocolate की। यहाँ पे मैंने एक डिश ले ली है, उसके अंदर मैंने 8 कप केक्स लिए थे। 8 से 10 कप केक आप ले लें जो नॉर्मल वाले होते हैं चॉकलेट के, और उसको मैंने स्क्रम्बल हाथ से ही कर लिया था, बिल्कुल चूरा नहीं किया है, बस थोड़ा थोड़ा सा मैश करके उसकी एक लेयर हम इस डिश में लगा लेंगे। इक्वली आप फैला लें कप केक्स को। अब जो ये हमारा बैटर था ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए तो इसके अंदर 2 डाइजेस्टिव बिस्किट के मैंने हाफ रोल लिए हैं। आप एक बड़ा वाला पैक भी ले सकते हो। आप ऐसा आइडिया कर लो कि 15-16 डाइजेस्टिव बिस्किट होने चाहिए, जिनको आप रफली बस हाथ से ही मोटा मोटा सा क्रश कर लेना, ज़्यादा बारीक नहीं करना, क्योंकि इसमें जो मज़ा आएगा तो वो इसी तरह क्रश बिस्किट्स का आएगा। अगर हम इसको चूरा कर लेंगे तो फिर हमारे डेजर्ट में वो बात नहीं रहेगी जो हम लाना चाहते हैं। यहाँ पे डाइजेस्टिव बिस्किट ऐड हो गए और इसको ठंडा कर, रूम टेम्परेचर पे लाजमी ठंडा कर लेना ताकि ये बिल्कुल सही कंसिस्टेंसी में आ जाए हमारे पास। यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसकी लेयरिंग स्टार्ट करेंगे। ये हमारी केक की डिश रेडी है। इसके ऊपर अब हम सबसे पहले जो हमारा बैटर बिस्किट वाला रेडी किया था हमने, उसको हम इक्वली फैला देंगे। यहाँ पे इस बैटर को आप फैला दो, इक्वली स्पैचुला से सेट कर देना। उसके बाद जो हमने cooking chocolate या गनाश बनाई थी, ये गनाश की ही एक टाइप है, बहुत ही मज़ेदार बनता है ये।
उसको हम इसके ऊपर फैला देंगे और स्पैचुला की मदद से, या अब आपका ये आर्ट है कि आपको इसको किस तरीके से, अगर आप चाहो तो 10 से 15 मिनट आप इस बैटर को सेट होने के लिए छोड़ देना, तो फिर ये लेयर बिल्कुल भी एक दूसरे में मिक्स एंड मैच नहीं होगी। यहाँ पे आप देख रहे हैं तीनों लेयर्स हमारी बिल्कुल अलग हैं। और इस मीठे को आप अगर overnight ठंडा करो तो बेस्ट है रेफ्रिजरेटर में, नहीं तो 5 से 6 घंटे तो मस्ट इसको ठंडा करना और उसके बाद इसको चिल सर्व करना। Here is a dessert, heaven dessert है। जो लोग इसको ट्राई करेंगे वो यकीनन मुझे थम्स अप देंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट सेक्शन में एक अच्छा सा कमेंट ड्रॉप कर देना। मुझे आप सबका प्यार लगता है जब आप कमेंट ड्रॉप करते हो। मुझे दो इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।